नवस्कार स्वागते आपका समवाद 365 देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ दिखविजा सिंग चौहान उत्राखन की 5 बड़ी खबरों पर नज़र डालेंगे उसमें सबसे पहली खबर होगी आउट सोर्सिंग स्वासकरमचारिऊं को लिकर, दूसरी खबर में बात करेंगे, मुखेमंत्री پुशकरसंग दामी ने कुछ निर्देश अधिकारिऊं को दिये हैं, क्या वो निर्देश थैं, तीशरी खबर में बात करेंगे, कॉंग्रस के चिंतन शिविर की हार के बाद Congress चिंतन और मन्थन कर रही है क्या चिंतन मन्थन में निकला है उसको भी आपको बताएंगे आगली खबर में बात करेंगे चारधाम यात्रा कुलेकर उत्राखळ में चारधाम यात्रा लगता है कि record इस बार तोडने वाली है record संख्या में तीरत पहले बात कर लेते हैं आउट्सोर्सिंग स्वास्त करमचारी यों को लेंगा दरसल कोरोना काल में आउट्सोर्सिंग के माध्यम से करीब 2200 स्वास्त करमचारी को नौकरी पर लगाया गया था लेकिन 31 मार्ज को उनकी सेवाइं समाबत कर दी गई थी उसके बाद एक बड़ लेकिन नियुक्ति को आउट्सोर्सिंग एजनसी के माधियम से खरवाय जा रहा है अब इस मामले में ये बात निकल करके सामने आए कि जो बारा नियुक्ति देने के नाम पर उनसे 40,000 रुपे तक की सिक्योरिटी ली जा रही थी इसी को लेकर के जो आउट्सोर्सिंग स्वा ले की गई थी वो उपनल और पीरडी के माधियम से की गई थी तो फिर अब क्यों तीसरी एजनसी के माधियम से उनकी निव्तियों को खिया जा रहा है और क्यों फिर तीसरी जो एजनसी है वो उनसे सिक्योरिटी के नाम पर पैसे लेने का काम कर रही है उन्होंने आरोप ल हालां कि अब इस मामले में बात ये निकल करके सामने आ रही है कि इस तरह की security fees लेने का या फिर security लेने का कोई तुक नहीं बनता है और कोई नियम भी नहीं है कि outsourcing जो agency है वो इन स्वास्त करमचारियों से security के नाम पर 40,000 रुपए ले इस मामले में जो company है outsourcing company उसको notice भी इसके अपने नियम है देखे रही है तो हम इस बारे में कोई comment नहीं कर सकते हमें तो जब manpower मिलेगी तो हम उनको perfect करेंगे और बाकी जो किस तरह से रखे जा रहे हैं इसके बारे में अभी हम मेरे को नहीं जानकारी है वो सासन इस तरह पर निदे साले इस तरह पर लंबीत ह अगर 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 मेडिकल को लोगी की बात करें वहां तो उन्हें सद्य हायर कर दिया है जब हम यहां से फॉन के जाता है हर एक बैक्टी को फॉन के जाए जो हमारे कोविट करमेशारी है जिसने अपने उस दोरान काम किया था जिस टाइम पर यहां पर कोई करने को तहीं अगर बात कर लेते हैं मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी को लेकर चंब बावत में उपचुना उनिपर चुका है मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी कई बार एक्शन मोड में नजर आते हैं इसी सिलसले में मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने सचिवाले में अधिकारियों के समिक्षा बैटक ली इस समिक्षा बैटक में उतराखन में चल रहे कई विकासकारियों के बारे में चर्चा की गई बातचित की गई पूरे नहीं हो पाते हैं, मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने इसी सिलसले में अधिकारियों को पश्ट तौर पर निर्देश दिये हैं, कि जो भी फाइलें सची वाले में होती हैं, उनके लिए एक समय सीमय का निर्दारन किया जाए, कि इतने समय में इस फाइल को कंप करने के लिए, जो वार्दात होती हैं, उसको रोकने के लिए सपश्क तौर पर काम किया जाए, सक्ती के साथ काम किया जाए, बुख्यमंत्री ने ये भी कहा है, कि प्रदेश में जो पेट्रोलिंग है, उसको लगातार बढ़ाया जाए, जो पुलिस प्रशासन का मुख्व के प्रदेशन बेहत निराशा जनक था, इसी निराशा जनक प्रदेशन को लेकर कॉंग्रस में पहले तो राजेस्टान के उदैपुल में चिंतन शिविर किया, और उसके बाद वहाँ से जो बाते निकली, उसको लेकर कि देहरादून में भी अब चिंतन शिविर का किया जा रहा है इस चिंतन सिविर में कॉंग्रेस के प्रदेश प्रिभारी देवेंदर यादव, पुरु मुख्यमंतरी हरी इश्रावत, प्रदेश अध्यक्ष करन महारा, नेता प्रतिपक्ष यश्पाराया, उपनेदा प्रतिपक्ष भुवन का प्रिसमित, कई बड़े ब प्रतिमान मोतराखन में हैं, उसके लिए बड़े नेताओं को जिम्यदार ठेराया है, तमा पतादिकारियों का ये कहना था, कि कॉंग्रेस का प्रतेशन सामने आया है, वो बे वजह कि बयानबाजी और पार्टी में चल रही गुटबाजी का ही एक नतीजा है, पतादिकार में कॉंग्रेस क्या निजोर निकाल पाती है और किस तरीके से प्रतेश में दुबारा अपनी वापसी के रह देख सकती है, ये तो भवशेवदाएगा, लेकिन फिलाल चिंतन शिविर से निकली हुई बातों को कितना अमल में लाया जाता है, ये सबसे बड़ी बात है, चौदा लाग तीर तीयातरी उत्राखन पहुँच चुके हैं, साड़े तेरा लाग के आसपास का ये आकड़ा है, लेकिन एक दो दिनों में जिस तरीके से श्रद्धाल्म की संख्या बड़ी है, तो चौदा लाग को ये आकड़ा अपपार कर गया होगा, 31 मई की देर 40,330 रही, हेमकुन साहिब में भी करीब 24,000 से जादा तीर तीयातरी दर्शन कर चुके हैं, श्रद्धाल्म की लगातार बड़ते ही संख्या को देखते हुए, उत्राकन सरकार, पुलिस प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद है, कई जगों पर चारधाम यात्रा पर आने बढ़ रही है, चलिए बात कर लेते हैं, मौसम को लेकर दहरादून में पिछले कुछ दिनों से गर्मी अपना सितम दिखा रही है, पिछले कुछ दिनों से दहरादून का तापमान लगातार बढ़ रहा है, और मौसम विभाग की माने, तो आने वाले कुछ दिनों तक इस आने वाले कुछ दिनों तक ये तापमान करीब 49 और 40 डिगरी तक पहुंचने की संभावना ज़ताई जा रही है। गर्वी ने इस हद तक लोगों का जीना मुहाल कर दिया है कि कूलार और पंखे तक भी राहत नहीं दे पा रहे हैं। और तापमान में लगातार वृधी हो सकती है।